आंगनवाड़ी में धूम।
अस्सलामुअलैकुम। हम हफ्ते के तीन दिन आंगनवाड़ी में छोटे ग्रुप में बच्चों के साथ सरगर्मियाँ करेंगे। पीर, बुध और जुम्मा के दिन 45 मिनट की सरगर्मियाँ होंगी, जिसमें हाज़िरी, नज़रसानी या दोहराना, बच्चों के गाने कहानी, अदद हुर्फ पढ़ना और होमवर्क होगा। अब हम बच्चों के साथ हफ्ते में तीन दिन कौन कौन सी सरगर्मियाँ करने वाले हैं, इसके बारे में जानेंगे। आइए जानते हैं पीर के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियों के बारे में।
हाजिरी। बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर यस मैडम बोलने के लिए मालूमात दें। अब बच्चों को आड़ी तिरछी कूद करवाएं। इसके बाद जुम्मा को हमने कौन सी सरगर्मियां की थी और सनीचर के दिन माँ ने हमें कौन सी कहानी सुनाई थी, उसके बारे में बच्चों से पूछें और बातचीत करें। इसके बाद बच्चों को पसंदीदा तस्वीर बनाकर उसमें रंग भरने के लिए कहें। इसके बाद रंग बिरंगे प्यारे प्यारे बच्चों के इस गाने को बच्चों को करवाएं। अब बच्चों ने जो तस्वीर बनाई है उसके बारे में कुछ लिखने के लिए कहें। अब बच्चों को अदद के मुताबिक कंकर दायरे में रखने के लिए कहें। आखिर में होमवर्क चेक करें।
बुध के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियाँ।
हाजिरी। बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर अस्सलामुअलैकुम टीचर बोलने के लिए मालूमात दें। अब बच्चों को गेंद को टप्पा देकर पकड़ने की सरगर्मी करवाएं। इसके बाद पीर को हमने कौन सी सरगर्मियां की थी उसके बारे में पूछें और बातचीत करें। अब बच्चों को रंग की पहचान करवाएं। इसके बाद बच्चों को टोपी वाला ये कहानी सुनाएं। कहानी के बाद कहानी कैसी लगी, कहानी पर मुबनी आसान और मुश्किल सवालात भी पूछें। अब बच्चों को कहानी की अदाकारी करने के लिए कहें। जैसे एक बच्चा टोपी वाला बनेगा, कुछ बच्चे टोपी खरीदने वाले और बाकी बच्चे बंदर बनेंगे। जरूरत पड़ने पर बच्चों की मदद करें। अब टोपी की तस्वीर बनाना सिखाएं। आखिर में अदद और तस्वीर की जोड़ी लगाने का होमवर्क दें।
जुम्मा के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियाँ।
हाजिरी, बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर गुड मॉर्निंग मैम बोलने के लिए मालूमात दें। इसके बाद बच्चों को गिलास इकट्ठा करने की सरगर्मी करवाएँ। जैसे ज़मीन पर कुछ गिलास रखें, दो बच्चों की आँखों पर पट्टी बांधें। अब ज़मीन पर रखे गिलास इकट्ठा करना है। जो बच्चा ज़्यादा गिलास इकट्ठा करेगा, उसके लिए ताली बजाएँ। अब बुध को हमने कौन सी सरगर्मियाँ की थी, उसके बारे में बच्चों से पूछें और बातचीत करें। इसके बाद माँ के बारे में बातचीत करें। जैसे आपकी माँ का नाम क्या है? माँ को क्या पसंद है और क्या नहीं पसंद है? माँ दिन भर क्या करती है? माँ की कौन सी बातें आपको बहुत अच्छी लगती हैं वगैरह। अब मेरी माँ कितनी प्यारी, बच्चों के इस गाने को बच्चों को करवाएँ। इसके बाद माँ के लिए एक पसंदीदा तोहफे की तस्वीर बनाने के लिए कहें। अब उस तस्वीर में रंग भरने के लिए कहें। आखिर में होमवर्क चेक करें।
बच्चों के साथ की गई सरगर्मियों के तजुर्बात हमें ज़रूर बताएँ। शुक्रिया।